सो हेलो एवरीवन, मैं हूं विक्रम और इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं suzlon energy share के बारे में। अब आज के दिन अगर देखा जाए तो स्टॉक में हमें 1.5 परसेंट की ऑलमोस्ट गिरावट देखने को मिली है और स्टॉक का जो क्लोजिंग प्राइस रहा है वो रहा है सेवेंटी फोर पॉइंट थ्री रुपीज़ का। अब यहाँ पे इसमें आगे के लिए क्या टारगेट्स होने वाले हैं वो डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि सेवेंटी थ्री रुपीज़ यहाँ पे सपोर्ट का प्राइस होने वाला है और यहाँ पे अब ये उसी प्राइस के अराउंड यहाँ पे आ चुका है। तो कल के दिन अब क्या होता है कि अगर इस एरिया के अराउंड यहाँ पे अगर ग्रीन कैंडल्स बनती हुई आपको दिखती हैं और क्लोजिंग मिल जाती है हमें, अगर कल के दिन ऐसा होता है ग्रीन कैंडल बनती है और क्लोजिंग हो जाती है तो फिर पॉसिबिलिटी बनेगी कि दोबारा यहाँ से हमें एक अपमूव देखने को मिल सकता है और उसके लिए फिर जो नियरेस्ट Target हमें देखने को मिलेगा वो होगा यहाँ पे एट्टी रुपीज़ का। ये हमारा पहला Target हो सकता है और जब एट्टी रुपीज़ का प्राइस ब्रेक हो जाएगा तो फिर इसमें और भी ज़बरदस्त अपमूव आ सकता है। तो ये तो मैंने बता दिया कि अगर इस एरिया के अराउंड यहाँ पे कल ग्रीन कैंडल बनती है और क्लोजिंग देती है तो। अब अगर ऐसा नहीं होता और यहाँ पे सेवेंटी थ्री रुपीज़ का प्राइस कल के दिन में ब्रेक हो जाता है और यहाँ पे क्लोजिंग मिल जाती है तो फिर हमें स्टॉक में थोड़ी सी और गिरावट देखने को मिल सकती है और हो सकता है कि यहाँ पे स्टॉक अपना सेवेंटी रुपीज़ या फिर सिक्सटी एट रुपीज़ का प्राइस भी टेस्ट करने नीचे आए। तो ये फ़िलहाल के लिए इसके अंदर सिनेरियो बन के आ रहा है। मैंने आपको दोनों साइड का बता दिया है कि जिस भी हिसाब का मूवमेंट कल आपको देखने को मिलता है उस हिसाब से आप समझ सकते हो कि आगे इसमें क्या होने वाला है। तो ये लेवल्स अभी निकल के आ रहे हैं suzlon energy share के। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए हेल्पफुल रही होगी। सो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।